आप पार्टी के कार्यकरतागन ग्रीन वेली धरंपूर कालोनी पिंजोर में 9 अप्रेल को बाबा साहब भीमराव अमेड कर जी की 130 वी जनती मनाएंगे आम आदमी पार्टी के कार्यकरताओं ने पार्टी की नेता बलवान ठाकुर के नेतरतों में धरमपुर कलोनी में एक प्रेसवारता का आयोजन किया गया था आप पार्टी के कार्यकरता बलवान ठाकुर ने वीरवार को कहा कि आम आदमी पार्टी के कार्यकरता गन आने वली 9 अप्रेल के दिन ग्रीन वैली धरंपूर कालोनी पिंजोर में बाबा सहाब भीम रहम अमेड करजी की एक सोकत्तिमी जन्ती मनाने का नेरनाय लिया गया है इसी सबंद में आप पार्टी के कार्यकरतों ने एक मीटिंग का आयोजन किया था जिसमें संगहटन मंतरी इश्वर शिंग, कालका विधान सबाव पाध्यक्ष, स्वरन पाल सिंग, बलवान सिंग, ठाकुर दिनेशवाल में की और हसनन शेक मीटिंग में मौजूद हुए इसके लावा यहां सुखवीर चहल, बीके कोशिक, योगंदर शर्मा, डेरावसी विधायक, कुल्जीर सिंग, रंधावा स्वहित अन्यप पदादकरीगन मौजूद रहेंगे। इस कार्यकरम में सैंकडों लोग अलग-अलग राजनितिक पार्टीयां छोड़कर आम आद पार्टी के राज्या सभा सांसत्थ और हमारे हरें के प्रभारी मुख्यती थी के रूप में पहुंच रहे हैं। इनने के साथ पिर हमारे एलेक्षन जो एलेक्षन कमेटी के चेर मेन हे हर्याना के भार्दबाद जी भी आ रहे हैं साथ उर्ट साथ ने यहाँ पे और गृशन नंबर से शुरू कर रहे हैं और मैं अभी मैने भी आम आदमिय पार्टी नमी नमी जुएंड करिया और मेरे मन में था कि अंवेड कर जियंति मना जाए क्योंकि ये पार्टी जातपास से बहुत दूर है क्यों कि मैं राजपूत हूं और लोगों एसंद को मैसेस देने की कोशिश करिए है कि प्राम्मल राजपूत कोई उन्होंने दलित बना दिया किसी को कुछ बना दिया आम आदमी पार्टी में सभी हिंदुस्तानीगे सभी एक हैं हम महाराना परताप की जयनती भी मनाएंगे इसी तरह धूनदाम से अंबेटकर साप की जहनती मना रहे हैं क्योंकि अंबेटकर साथ का जो योगधान है वो कोई भूल नी सकता हंदुस्तान के सविधान के अंदर उन्होंने महिलाओं को अपना हक दिलवाया, मुजदूरों को अपना हक दिलवाया उनके अम्बेटकर जियनती मिना रहे हैं और लोगों से अपील कर रहे हैं कि जादा से जादा सभी ब्रादरी के लोग इसके अंदर पहुंचें ताकि अम्बेटकर जियनती की शाम ब्रादर रखें